प्रक कि जी हाँ आप देख रहे हो ही लौ जी और जैसा की एग्जाम के डेट्स नज्दीक आते जा रहे हैं ये आउगस्थ में एक्सपेक्टेड है कि एक्जाम होगा ओर अगर अगर सब कुछ सही रहा तो आउगस्थ में एक्जाम हो जागा नहीं तो सप्रेंबर या अउक सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि रिसेंट अपडेट्स आपको मिलते रहें और बहुत ही मेहनत से और बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपके लिए मैं लेकर आता हूं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले जो सोईंग होता है वो कितने डिप्थ में होता है तो यह 4 cm उसके बाद पर्ल मिलेट का ओरीजिन क्या है कैनेड है या एफ्रिका है तो यह एफ्रिका होगा इसका आंसर जो इसका है वो इसका जो आंसर की आता है बाद में एक्जाम देने के बाद आपको आंसर की अपलोड करेगा इनस्ती तो उससे सारे आंसर मैच कर आये हुए है तो यह कुस्चन भी ऑथेंटिक है और आंसर भी ऑथे भी है foundation seed में भी आ जाता है अगर processing अच्छे से नहीं हुई है तो ऐसे chances बहुत कम होते हैं कि इसका weight बहुत कम होता है test weight इसका होता है दो ग्राम तो बहुत कम chances होते हैं अगला question है time of transplanting of borrow paddy जो ज़्यादतर वेश्ट बंगाल में लगता है और बोरो जो लगता है वो दिसंबर में लगता है scented variety of rice rice का scented variety कौन सा है तो rice का scented variety है कस्तूरी यह याद रखना है variety से बहुत ज्यादा question आपको मिल सकता है बहुत ज्यादा even three to four question तो आपको मिल सकता है जो आपके selection में बहुत ज्यादा role play कर सकता है और आप याद रखें topic wise questions को complete किजिए वैसे कि होगा कि आपको confidence आगा उम्मीद होगा कि उसमें से कुछ questions पूछ ले जाएंगे तो marks आपके वहाँ से secure हो जाते हैं अगला जो है करनल आफ ग्राउंड नेट कंटेंस आइल परसेंट होता है ग्राउंड नेट के करनल में तो यह होता 48 परसेंट अगला question optimum diameter आप पोटेटो ट्यूबर फोर सीड तो सीड का जो पोटेटो ट्यूबर होता है उसका optimum diameter क्या होता है देखे सिर्फ diameter की बात कर रहा है यहाँ पर यह चीज़ पढ़ना है diameter और अगर radius की बात करता तो हाफ होता है यह डाइमीटर है और हाफ होता तो यह रेडियस होता है यह 2.5 cm अगला question देखते है फर्स्ट इरिगेशन अब डॉब वीट इस सीड्यूल एट जो वीट का इरिगेशन सीड्यूलिंग होता है उसके यह साबसे तो यह होता है फर्स्ट जो होता है 2225 देज आफ्टर स्वाइंग अगला question देखते हैं which of the following nutrients is beneficial but not essential to plants beneficial तो है but essential नहीं है यह बहुत ही common question है और maximum जगह पी यह पूछ दिया जाता है तो इसका answer होता है sodium, sodium beneficial है but essential नहीं है मतलब ज़रूरी नहीं है कि इसको डाले अगर डालियेगा तो benefit होगा और नहीं डालियेगा तब भी बढ़िया plant nutrient increasing disease resistance in plants is कौन सा होगा यह होगा potassium, disease resistance को create करता है इसलिए potassium की आव सकता पढ़ती है और डालते हैं अगला question देखते है स्वाइल structure appropriate for crop production के लिए कौन सा स्वाइल structure appropriate होता है यह भी important question है आपको trainee agriculture का जो questions मिलेगा वह overall agriculture से मिलेगा कोई भी section को नहीं छोड़ता है चाहे वो smile science हो, extension हो, agronomy हो, horticulture हो, सारे से questions आपको मिलेंगे कुछ कुछ questions जरूर मिलेंगे हर एक subject से तो इसलिए सारे subject को अच्छे से पढ़ें और मैं बार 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 बता रहा हूं कि नेमराज सुंदा को आप बिलकुल पढ़ें अगर आप trainee PhD का एक्जाम दे रहे हैं तो नेमराज सुंदा पक्का रट लें चलिए तो इसके लिए होता है granular, suitable day temperature for growth of main ruby crops, ruby का जो main crops होते हैं उसका suitable temperature क्या होता है 27 से 29 degree Celsius और रभी का showing time क्या होता है October to November, October to November, इवन बिहार में December तक भी लगाया जाता है, wheat, ऐसे wheat का showing date है वो 15 October to 15 November है, suitable जैसे जैसे एक एक दिन डिले होगा, yield घटते जाता है, चलिए आगे देखते हैं, essential micronutrients, essential micronutrients, macronutrients कौन सा है, देखें, potassium, calcium, sulfur, manganese, तो manganese होगा सही answer इसका, अगला question देखते हैं, form of zinc absorbed by plants, देख लिए, this oil science का question आपको दिख रहा है, यह होता है, zinc, iron, double plus, उसके बाद, symbiotic bacteria is, symbiotic bacteria कौन सा है, तो यह है rhizobium, उसके बाद green manure crop, providing maximum nitrogen, मतलब green manure जो हम लगाते हैं, जिससे धैंचा है, यह सब जो लगाते हैं, उसमें से सबसे maximum nitrogen कौन प्रोवाइट करता है, यह करता है, सनई, यह आपको याद रखना है, चलिए, आगला question देखते हैं, material used to control, acidity in decomposition of compost is, मतलब compost की decomposition में, कौन सा material यूज करते हैं, acidity control करने के लिए, यह यूज करते हैं, हम लोग lime, lime डाला जाता है, compost अगर हम लोग बना रहे हैं, तो उसमें lime का application किया जाता है, यह maximum लोग वो पता है, चलिए, proper method of crop production against slop is, अगर slope हो, तो उसमें कौन सा अच्छा method है, crop production के लिए, इसको बोलते हैं, strip cropping, strip में लगाते हैं, strip में divide कर दिया जाता है, पूरे land को, चलिए, percentage of sand in clay soil, clay soil में sand का percentage क्या होता है, तो 30% होता है, proper method of application of DAP, DAP को कैसे apply किया जा सकता है, तो below seed in furrow, seed के नीचे, पहले ही लगा दिया जाता है, पहले ही अडाल दिया जाता है, इसको, diamonium phosphate, उसके बाद, best method of irrigation in wheat crop, from canal is, अगर आप canal से irrigation कर रहे है, तो कौन सा best method आप अपना ही हैगा, flooding कीजिएगा, wheat में तो flooding कीजिएगा, तो नहीं चलेगा, तो border strip method जो है, वो सबसे suitable है, उसके बाद, proper time to use, सीमाजीन, for control of weeds in sugarcane, sugarcane में, weeds के control के लिए हम लोग सीमाजीन यूज़ करते हैं, सीमाजीन एक herbicide है, तो सबसे proper timing क्या है, इसके use करने का, यह आपको बताना है, तो इसका सही answer होगा, before germination, germinate करने से पहले हैं, सीमाजीन का application कर दिया जाता है, suitable soil, for plant growth is, plant के growth के लिए सबसे suitable soil क्या होता है, loomis soil होता है, क्योंकि इसका water holding capacity और air holding capacity ज्यादा होता है, तो इसमें बहुत अच्छा crop grow होता है, तो loomis soil बहुत अच्छा होता है, उसके बाद steel used in construction of agricultural implements, देखें कितना अच्छा पोश्च्चन है, बलता है agricultural implements, यह agriculture implements आपको मिलेगा, agriculture engineering में, steel used in construction of agriculture implements is, implements is, mild steel, high carbon steel, soft, center steel या all, तो all of them हो, सारे तरह के steel use किये जाते हैं, plot clearance is, क्या है, plot clearance क्या है, यह होता है, distance under the beam to ground, देखें, agriculture engineering का question है, उसके बाद, a scrapper is used for, a scrapper को क्यों use किया जाता है, यह आपको बताना है, यह labeling करने के लिए use करते हैं, चलिए अगला question देखते है, interculture of crops is done for, किस लिए किया जाता है, crops का interculture किया जाता है, aeration of soil के लिए है, अब rooting of grasses के लिए conservation, तो इसका सही answer होगा, all of the above, that is all of this, चलिए अगला question देखते हैं, अगला question है, शाहिवाल काव has which one body coat color among the following, देखें, यह जो है, यह veterinary का question है, तो साहिवाल काव का कौन सा color होता है, तो यह होता है red, यह आपको याद रखना है, उसके बाद, breeding tract of jamunapari goat in which one of the following is, in which of the following, यह question है इसका, तो breeding tract बताना है, इसको बोलते हैं, चकेर नगर, यह चकेर नगर में है, अगला question देखते हैं, which one is an exotic breed of sheep, sheep का exotic breed कोन सा है, यह सब बिंडी जीना से, गदी है, बीका नेरी है, बीका नेरी राजास्तान में मिलता है, तो यह merino जो है, वो exotic है, अगला question देखते हैं, edible part of nolkhol, nolkhol का edible part काउन सा है, तो यह है modified stem, इसका modified stem हम लोग खाते हैं, seed rate of main season onion, per hectare, onion का, seed rate क्या है per hectare, यह आपको बताना है, तो यह इसका सही answer होगा, 5-7 kg per hectare है, उसके बाद, अगला question देखते हैं, बनारसी कराका, वाह, क्या variety का नाम है, दो variety का question अभी तक मिल चुका है, एक था rice का centered variety कौन सा है, तो वो कस्तूरी है, उसके बाद, बनारसी कराका is a variety of, किसका variety है, देखे इस तरह के question ऐसे से variety आपको मिलेंगे, जो लगे का भाई कहां से पूछ दिया है, तो यह है bear, bear का वे रटी है, nitrogen requirement of banana plant, banana plant के लिए nitrogen की क्या requirement है, यह आपको बताना है, उसके बाद, अगला जो question है, वो है, nitrogen requirement of banana plant, बनाने के लिए nitrogen की कितनी requirement पढ़ती है, तो एक बनाना लागाने के लिए nitrogen की कितनी requirement है, मतलब nitrogen की requirement per plant, बनाने के लिए, तो यह है 200 gram, उसके बाद अरका हरी तीज़े variety of bitter gourd, यह बहुत है tricky question था, यह इवेन, बहुत लोगों को लटका सकता है, bottle gourd, sponge gourd, musk melon, यह सारे ऐसे options हैं कि आप confused हो सकते, तो यह bitter gourd, करेला का variety है, अरका हरीत, अरका मतलब IIHR, इंडिरिन इस्टीट आप हर्टी कल्चर रिसर्च बैंगलोर, उसके बाद 36 वा question देखते हैं, banana sweet is a variety of, देखिए, नाम ऐसा रखा है, कि कोई मीठे fruit वागेरा का variety होगा, most probably आदमें को लएगा कि बनाना का है, मगर यह chili का variety है, तो अभी तक आपने देखा, 4-5 question आपको मिल गया variety का, उसके बाद अगला question देखते हैं, musk melon in North India is sown in, North India में musk melon की कब sowing होती है, यह होते हैं फरवरी मार्च में, North India, उपर चले जाईएगा, Delhi, UP, यह सब जगा पर बोला जा रहा है, कि musk melon का जो खेती है वो कब होता है, यह होता है फरवरी मार्च में, seed rate of bottle god for summer crop, summer crop के लिए, मतलब bottle क्या है कि हमेशा हर एक सीजन में लगता है, तो summer crop के लिए, bottle god का seed rate क्या है, तो यह है 4-5 kg पर हक्टेर, अगर आपको यह चीज याद नहीं रखना है, तो हमेशा आप seed rate याद रखिए, वो अल्मोस्ट वही होता है, तो 4-5 kg होता है पर हक्टेर, अगला देखते हैं, फैमिली आफ कैरट, देखे, यह बड़ा important question है, तो इसका सही answer क्या होगा, कैरट का जो फैमिली होता है, अम्बेली फैरी होती है, चालिसवा question देखते है, the average yield of terni per hectare, जो सलजम होता है, उसका per hectare yield कितना है, यह आपको बताना है, तो इसका सही answer होगा, देड़ सो से धाई सक्यूंटल, option two, उसके बाद अगला question देखते हैं, serious damage due to the suit and fruit borer is in, मतलब suit and fruit borer से सबसे serious damage किसमे होता है, बहुत common है, brinzel में बहुत जादा attack होता है, fruit borer का, suit borer का, हद से जादा attack होता है, तो एकदम common question है, cauliflower originated in, origin क्या है, इससे पहले भी question पूछा जाद शुका था, एक origin से related, उसके बाद कॉलीफ फ्लावर का जो origin है, वो है, साइपरस, nitrogen fertilizer in tomato, should be applied as, अब बात है कि nitrogen fertilizer, अगर यूरिया डाल रहे हैं, tomato में, तो कैसे डालना है, तो देखें, इसका third option सही होगा, 50% fertilizer, prior to transplanting, transplant करने से पहले, 50% urea का application कर दे, 50% after one month, उसके बाद, pride of India is a variety of, अभी तक 6-7 question मिल चुका है, variety से, इसलिए मैं बार बार जोर दे रहाओं कि variety पे आप एकदम ध्यान दे, यह आपका selection से और कर सकता है, pride of India is a variety of, pride of India किसका variety है, यह है cabbage की variety, उसके बाद, botanically, leachy fruit is a, क्या है, pom है, droop है, berry है, तो यह nut है, kalmig is a variety of, kalmig किसकी variety है, तो यह sweet potato की variety है, ऐसे kalmig एक medicinal plant भी आता है, excretory material of insect is, अब यह देखे, biology का question है, element wealth की biology, आपको थोड़ा याद होना चाहिए, तो uric acid, uric acid excretar होता है, उसका ऐसे तो यह entermology का question दिख रहा है, उसके बाद ligament joints, यह देखे, pure biology का question है, तो ligament joints, ligament किसको joint करता है, तो bone to bone को joint करता है, ligament, उसके बाद silver fish is, क्या है, silver fish क्या है, malascape fish है, crustacean है, तो यह एक insect है, यह common question है, उसके बाद the main enzyme present in gastric juices, gastric juice में, यह भी biology का question है, आपको digestive system से question यह दिख रहा है, तो यह है pepsin, इसका सही answer, उसके बाद अगला question देखते हैं, which is mismatched, तीसमें से कौन सा mismatched है, तो hemiptera termite, termite जो है hemiptera से बिलोंग नहीं करता है, तो यह सही answer होगा, इसका option 2, which is, which of the following is not warm-blooded animal, बाकि सब cold-blooded होंगे हैं, मतलब, bulbul, cold-blooded है, cold-blooded है, kangaroo, cold-blooded है, warm-blooded हो होता है, उसके बाद, brunners gland, are situated in the, देखे, एकदम biology का question मिलेगा, आपको एंसे अर्टिक एलेंट वल्ट का biology भी पढ़ लें, और जिसकी अच्छी है, वो तो benefit में रहेगा, तो यह कहां भी मिलता है, यह मिलता है, dudenum में, उसके बाद, which of the following does not possess red blood, इन में से किस के पास red blood नहीं होता है, आत्माम के पास होता है, फिस के पास होता है, सिनेक के पास होता है, तो कॉकरेज के पास red blood नहीं होता है, medical का तो बहुत ही famous question है, उसके बाद, which animal does not possess four-chambered hud, तो horse, man, rabbit, इन सब के पास four-chambered hud होता है, उसके बाद, फिस के पास जो होता है, वो three-chambered hud होता है, चलिए, अगला question देखते है, in havers process, for the manufacture of ammonia, the catalyst used is, कौन से catalyst used होता है, इसमें catalyst used होता है, finely divided iron, इसका यूज किया जाता है, finely divided iron का यूज किया जाता है, option two हो गया, इसका सही answer, the formula of gypsum, gypsum का formula क्या है, ये easy question है, calcium, sulfate, that is CA, SO4, 2H2O, उसके बाद, अगला question देखते हैं, IUPAC name, देखें, ये भी एक question आपका fix है की रहेगा है, IUPAC name से रहेगा है है, हर साल रहता है, जबकि easy रहता है, तो इसका answer होगा, इथीन, देखते हैं, the division of nucleus is known as, nucleus का जो division होता है, एक से दो जो बनता है, उसको क्या बोलते हैं, karyokinesis, a true fruit develops from, true fruit का development कहां सोता है, सिर्फ ovary से development हो सकता है, बाकि जहां से भी होगा, वो false fruit कहलाएगा, जैसे thalamus जो होता है, वो apple का, वो false fruit कहलाता है, उसके बाद, meiotic division takes place in, meiotic division किस में होता है, यह होता है, flower में, उसके बाद vessels, trackets, wood fibers, and wood, parenchyma are the components of, किसका component है, phloem, cortex, medullary rays, या xylem, तो यह xylem को होता है, देखिए, इसके लिए थोड़ा सा trick है, आप इसको याद रख सकते हैं, जाईवा, जाईवा मतलब, x, y से xylem, और w से water, मतलब जाईवा जो है, वो water का flow करता है, water का transport करता है, तो water का transport होता है, lower to upper, मतलब, नीचे से उपर, plant में, water and nutrients का supply, xylem करता है, और phloem, automatic याद हो जाएगा, कि phloem से food, तो food का supply करता है, phloem, चलिए आगला देखते हैं, the stomata, are shrunken in, stomata किस में shrunken in होता है, यह होता है, zerophytex में, zerophytex में, जो होते हैं, उसमें, stomata जो होते हैं, उनके, वो संकुचित होते हैं, चलिए आगला देखते हैं, in green plants, photosynthesis occurs in, green plants में, photosynthesis कहां होता है, यह सब को पता है, chloroplast, देखे, कुच-कुच question देखकर, आपको लग रहा होगा, कि बड़ा easy है, यार, बिंदम मार करा जाएंगे, मगर आप बिस्वास कीजिए, cut-off जाता है 75, आपके marks, या तो 72 आएंगे, या 73 आएंगे, या 74 आएंगे, या 69 आएंगे, या 69.45 आएंगे, या 72.25 आएंगे, इसके आसपास रहेंगे, आप से और रहेंगे, तो इसमें से आपको लगए कि maximum question हमको आता है, बट selection यहीं में decide होगा, कि अगर आप 75 से आगे, कितना मार कराते हैं, यह important रहता है, तो इस बार 80 लेकर चलें, चलिए अगला question देखते हैं, which is, question क्या है, which one is a sourdough plant, तो tomato, pepper, sunflower, soybean, soybean जो होता है, वो sourdough plant होता है, और tomato जो है, वो zero-day plant होता है, चलिए edible part of coconut, coconut का edible part क्या है, इसका edible part है, end of sperm, उसके बाद, when gylum and cambium are present on both sides, of gylum, the vascular bundle is called as, by collateral, अगला question देखते हैं, name the family of watermelon, watermelon का family क्या होता है, water mammal का family होता है, kukurbitaceae, उसके बाद, एकला question देखते है, orasia sativa is the botanical name of, orasia sativa किसका botanical name है, बहुत common question है, rice का है, उसके बाद, the nitrogen fixing bacterium is, कौन सा है, agetobacter है, यह याद रखना है, यह थे 70 questions, agriculture related, अब हम लोग पहुचे के, section B में, section B का बहुत ज़्यादा portion में, discuss नहीं करूँगा, even, ना के पराबर, discuss करूँगा, इसका sectional discussion, मैं अलग-अलग कर दे रहा हूँ, अगर आप मेरी videos नहीं देखे, computer का, अगर आप videos देखेगा, तो इसमें से computer का question, मैंने वहाँ पे cover किया है, जो previous work का question, उसमें मिलेगा आपको, उसके बाद, इसके जो GS के question, वो मैं अलग से एक section में cover करूँगा, English का भी previous work का question, सारा मिला गए, 40-50 cover करूँगा, तो वैसे अगर आप sectional wise देखेगा, तो यह 30 questions जो है, आपके वहाँ पे complete हो जाएंगे, और अगर आपको मेरी इस video की PDF चाहिए, या यह पूरा जो question है, प्रिवेश एर का, इसका अगर आपको PDF चाहिए, तो आप रोहिलोजी को ज्वाइन कर लें, टेली ग्राम में सीधा टाइप करें, रोहिलोजी आपको मेरा चैनल दिखेगा, उसमें logo लगा हुआ होगा, और ये लो बैक्ग्राउंड होगा, तो ये था आज का पूरा वीडियो, और जी जान से मेनत कीज़े, जब तक selection नहीं हो जाता है, पीछे छोड़ना है नहीं है, ठैंक्स पर टुड़े, बाबाई,